गैय क्रिशी कारे के अवसर आजादी के समय हम अधिकांशिता अपने उभोग के लिए अनाज का उत्पादन करते थे एवं सीमित मात्रा में बाजार में अनाज बेचा करते थे परन्तु अब खेती ने व्यवसाईक रूप धारन कर लिया है इस कारण खेती के लिए जरूरी साधन खरीदे जाते हैं जैसे बिजली, खाद, बीज, ट्रेक्टर, ट्रिविल, हार्वेस्टर, आदी इसके लिए साग की जरूरत होगी जिसका उल्ले किया जा चुका है अब खेती के पैदावार का एक बड़ा हिस्सा बाजार में बेचने के लिए लाया जाता है क्रिशी से संबंधित शेत्र, जैसे दुगधूत पादन, मत्से पालन, वनोपज, आदी से लोगों की आवशक्ताओं की पूर्ती होती है हमारे देश में गाओं में अधिकांश लोग छोटे किसान या मजदूर है इन लोगों को क्रिशी शेत्र में लगातार और साल भर काम नहीं मिलता फल स्वरूप छोटे एवं गरीब क्रिशक क्रिशे के प्रमुक कारे जैसे जुताई, बुआई वा कटाई का कारे करते हैं खाली समय में किसी दूसरे कारे जैसे मजदूरी, स्थानी बाजार में सबजी बेचना, इट भठों पर काम करना, मकान निर्माण में काम करना या अनिशेत्रों में पलायन करके आय अर्जन करते हैं इस तरह के अनेक गैर क्रिशिकारे आजकल बढ़े हैं, लेकिन वे अनियमित एवं अनिश्चित हैं और कम मजदूरी वाले शेत्र हैं